नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका मेरे चैनल पर आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं निर्जला एकादशी वरत कथा भीम सेन व्यासजी से कहने लगे कि है पिताम ब्राता युदिष्टिर, माता कुंती, द्रोपदी, अर्जुन, नकुल और सहदेव आदी सब एकादशी का वरत करने को कहते हैं परंतु महराज मैं उनसे कहता हूँ कि भाई मैं भगवान की शक्ती पूजा आदी तो कर सकता हूँ दान भी दे सकता हूँ परंतु भोजन के बिना नहीं रह सकता इस पर व्यासजी कहने लगे कि है भीम सेन यदि तुम नरक को बुरा और स्वर्ग को अच्छा समझते हो तो प्रती मास की दोनों एकादशियों को अन मत खाया करो भीम कहने लगे कि है पिताम मैं तो पहले ही कह चुका हूँ कि मैं भूक सहन नहीं कर सकता यदि वर्षभर में कोई एक ही व्रत हो तो वह मैं रख सकता हूँ क्योंकि मेरे पेट में वरिक नाम वाली अगनी है सो मैं भोजन किये बिना नहीं रह सकता भोजन करने से वहशांत रहती है इसलिए पूरा उप्वास तो क्या एक समय भी बिना भोजन किये रहना कठिन है अत आप मुझे कोई ऐसा वरत बताए जो वर्ष में केवल एक बार ही करना पड़े और मुझे स्वर्ग की प्राप्ती हो जाए श्री व्यासची कहने लगे कि है पुत्र बड़े बड़े रिशियों ने बहुत शास्त्र आदी बनाए हैं जिन से बिना धन के थोड़े परिश्रम से ही स्वर्ग की प्राप्ती हो सकती है इसी प्रकार शास्त्रों में दोनों पक्षों की एक आदशी का व्रत मुक्ती के लिए रखा जाता है व्यासची के वचन सुमकर भीम से नरक में जाने के नाम से भैभीत हो गए और कापकर कहने लगे कि अब क्या करूँ मास में दो व्रत तो मैं कर नहीं सकता हाँ वर्ष में एक व्रत करने का प्रयत्न अवश्य कर सकता हूँ अत वर्ष में एक दिन व्रत करने से यदि मेरी मुक्ती हो जाए तो ऐसा कोई व्रत बताए यह सुनकर व्यासची कहने लगे की व्रिशब और मिथुन की संक्रांती के बीच जेश्ट मास के शुकल पक्ष की जो एकादशी आती है, उसका नाम निर्जला है तुम उस एकादशी का व्रत करो इस एकादशी के व्रत में स्नान और आचमन के सिवा जल वर्जित है आचमन में च्छा, मासे से अधिक जल नहीं होना चाहिए, अन्यता वह मद्यपान के सद्रिश हो जाता है इस दिन भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि भोजन करने से व्रत नश्ट हो जाता है यदि एकादशी को सूर्योदे से लेकर द्वादशी के सूर्योदे तक जल ग्रहन न करे तो उसे सारी एकादशीों के वरत का फल प्राप्त होता है द्वादशी को सूर्योदे से पहले उठकर स्नान आदी करके ब्राह्मनों का दान आदी देना चाहिए इसके पश्चात भूखे और सत्पात्र ब्राह्मन को भोजन कराकर फिर आप भोजन कर लेना चाहिए इसका फल पूरे एक वर्ष की संपूर्ण एकादशियों के बराबर होता है व्यास जी कहने लगे कि हे भीमसेन यह मुझको स्वयम भगवान ने बताया है इस एकादशी का पुन्य समस्थ तीर्थों और दानों से अधिक है केवल एक दिन मनुश्य निर्जल रहने से पापों से मुक्त हो जाता है जो मनुश्य निर्जला एकादशी का वर्ष करते हैं उनकी मृत्यू के समय यमदूत आकर नहीं गेरते वरन भगवान के पार्षद उसे पुश्पक विमान में बिठाकर स्वर्ग को ले जाते हैं अत संसार में सबसे श्रेष्ट निर्जला एकादशी का वर्ष है इसलिए यत्न के साथ इस वर्ष को करना चाहिए उस दिन नमो भगवते वासुदेवाई मंत्र का उच्चारन करना चाहिए और गौदान करना चाहिए इस प्रकार व्यासजी की आज्यानुसार भीमसेन ने इस वर्ष को किया इसलिए इस एकादशी को भीमसेनी या पांडव एकादशी भी कहते हैं निर्जला वरत करने से पूर्व भगवान से प्रार्तना करें कि हे भगवन आज मैं निर्जला वरत करता हूँ, दूसरे दिन भोजन करूँगा मैं इस वरत को श्रद्धा पूर्वक करूँगा, अत आपकी कृपा से मेरे सब पाप नश्ट हो जाए इस दिन जल से भरा हुआ एक घड़ा वस्तर से ढख कर स्वर्ण सहित दान करना चाहिए जो मनुष्य इस वरत को करते हैं, उनको करोड़ पल सोने के दान का फल मिलता है और जो इस दिन यग्यादिक करते हैं, उनका फल तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता इस एक आदशी के वरत से मनुष्य विष्णू लोक को प्राप्थ होता है जो मनुष्य इस दिन अन खाते हैं, वे चांडाल के समान हैं वे अंत में नरक में जाते हैं जिसने निर्जला एक आदशी का वरत किया है, वह चाहे ब्रह्मा हत्यारा हो, मद्यपान करता हो, चोरी की हो या गुरु के साथ द्वेश किया हो मगर इस वरत के प्रभाव से स्वर्ग जाता है है कुंती पुत्र जो पुरुष यास्त्री श्रद्धा पूर्वक इस वरत को करते हैं, उन्हें अग्रलिखित कर्म करने चाहिए प्रतम भगवान का पूजन, फिर गौदान, ब्राह्मनों को मिष्ठान वदक्षना देनी चाहिए तथा जल से भरे कलश का दान अवश्य करना चाहिए निर्जला के दिन अन्न, वस्त्र, उपाहन, जूती, आदि का दान भी करना चाहिए जो मनुष्य भक्ती पूर्वक इस कथा को पढ़ते या सुनते हैं, उन्हें निश्चे ही स्वर्ग की प्राप्ती होती है कथा अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद